कि पीजनेस की एक ही परिभाषा होती है return on investment लिए पॉजिटीव है तो आपका बिजनेस में कर रहे हैं अगर निगेटीव है तो यह भी तोन परिफॉर्मिंग असेट हमारे देश में बिजनेस परफॉर्वंस के लिए 12% प्लस से शुरुवात होने बढ़ती है कि कि कॉस्ट अप कैपिटल जिसको सूध बोलते हैं वो तो पहले तो बैंकी लेकी जाएगी उसके बाद में मेरा मिलेगा ना तो 12% प्लस दुनिया का होता है 2% से लेवल प्लेइंग ग्राउन बदल जाते हैं और हमें फिर कॉंपिटिशन करना है ग्लोबिलाइज मार्केट में है ना तो ट्रेल मिलते है ना तो वैसा मिलता है और यहां का हर अगमी यहां लगता है कि भाई हमें ऐसा क्यों होता है हमारे बच्चे जब यूरोप अमरीका चल अबस्ता में जो प्राबलम आ गया है वो परीभाशा समझ में समझ में अहीं नहीं हमारे हमने संसाधनों की भाशा समझी है हमने वो पैसे की जो फैलसी अंडर्स्टैंडिंग आज के 1000 के नोट पे अश्ट दो हजार के नोट पे सरकर ने और एक जुरो बढ़ाया तो हमें 20 30,000 का transaction करना पड़ेगा सरकार के लिए कितना खर्चा गया है एक जुरो बढ़ा दी के लिए आईसी value create हो सकती है क्या ऐसो हो सकता है क्या और यही हो रहा है कि यह जो economics आभी जो बड़ा हो गया है वो brain को purchase कर पा रहा है क्योंकि उसके पास purchasing power आ गई है need plus purchasing power is equal to demand need याने जरूरत purchasing power क्रेश शक्ति demand याने मांग अगर आपके पास purchasing power जादा आएगी तो आपकी demand जो है need है वो dilute होने लगेगी इसको consumerism बोलते है हम अपने बच्चों के साथ बाते करते तो बोलते हैं कि हमारे पहर में तो चपल भी नहीं थी है हम तो cycle पे घुमते थे लेकिन भूद खुश थे आपके पास क्यों ऐसा नहीं है पूरी दुनिया आज इसके जंजोल में आ गई है समझ नहीं पा रही कि इसके आगे कैसे निकल आए यही economist human development index की बात जो मारते आ रहा है हमारे सर पे कि आपका per capita energy consumption इतना होना चाहिए आपकी per capita income यह नहीं हो चाहिए आपकी literacy आपकी infant rate एक देश नया आगे आया चोटा सा देश भूतान पहली बार उन्हेंने happiness index की बात किये लेकिन यह भी काफी नहीं है इसके आगे चलके हमारे देश को satisfaction index देना पड़ेगा कि हमारा satisfaction कहा होता है यह threshold है एक इसके आगे कुछ नहीं होता है सिर्फ consumption बढ़ते रहता है satisfaction का एक मतलब होता है जैसे मुझे गुलाब जाम बहुत पसंद है खाने के लिए मैंने खाना शुरूब किया दो इसमें मैं satisfy होगा है तीसरा होता है consumption होता है ना उसके कोई satisfaction कुछ नहीं होता उसमें सिर्फ consumerism और इसकी यह modern जो economy खड़ी है वो consumerism पर खड़ी है क्योंकि वो supply chain तब तक नहीं गुमेगी जब तक आपके consumption नहीं होगे सबी को रोजगार अगर चला ना है तो उसको तो consume करते रहे ना है एक तरफ sustainable development की बात हो रही है दूसरे तरफ life की प्रोग्रेसिटी की बात हो रही है कि प्रोग्रेसिव डेवलप्मेंट अभी एक जगा आने की बात हो रही है कि इससे आगे नहीं चल सकती है पृत्वी उसको बेहर नहीं कर पाएगी कि आज दुनिया के सबसे दो बड़े कंसन आ गए जो सब को हमको ग्लोबिजन उन्होंने बना दिया अभी हम सिर्व भारत के सिटीजन नहीं है हम ग्लोबिजन हो गए ग्लाइमेट चेंज ग्लोबल वार्मिंग ने और दूसरा ग्लोबल टेररिजम ये दोनों चीज़ अपने घर में आ गए अभी और ये सभी आ रही है अर्थ शास्त्र से ये रिजोर्सस इतना दे रही है मैं तो अभी अपनी देश की बात कर रहा हूं क्योंकि ये डीप मोनेटैजिशन की जो है उसका श्रेय अपश्रय जोणो है हमें क्यों मिल रहा हैं मालूम नहीं है ये तो मोधी जी का ही है क्योंकि हम तो 16 साल से ये बताते जा रहे हैं किसी कि करन्सी नोट डिमेंटिस हो जाएगी और सव डॉलर की नोट प्रिंट करने के लिए अमरिका को सिर्फ बारा सेंट का खर्चाता है प्लस माइनस बारा सेंट वो कागज का टुकड़ा जो बनता है दस सव डॉलर जिस पे लिखा है वी ट्रस्ट इन गॉड वो डॉलर पी जो सव डॉलर वैल्यू का अलफान सो बेशते है देते उसके बदले में कागज का टुकड़ा लेते उसकी किमत कितनी है बारा सेंट